स्वागत है आप सभीगा मारे यूटूब चैनल फिजिक्स केल पर आज मारे टोपिक है लेसन 3 बिदूत वियो से सम्बंदित अगला टोपिक हमारा और टोपिक के हमारी है विद्यूत दिवी ध्रुव के लिए विद्यूत विभाव का व्यन्जक तो सबसे में बाद इसमें है विभाव तो हमें निकालना है विद्यूत दिवी ध्रुव के लिए और विद्यूत दिवी ध्रुव क्या होता है यह हम जानते हैं विद्यूत दिवी ध्रुव में दो समान चार्ज होते हैं एक्वल परिमान के सेम परिमान के और प्रॉपर्टी उनकी क्या होती है आप प्रेस प्रकरती क्या होते हैं और अती अल्ब दूरी पर स्थित होते हैं वह आपका विद्यूत दिवी ध्रुव के लिए विद्यूत दिवी ध्रुव के लिए विद्यूत दिवी ध्रुव का वेंजर सबसे पहले हम डाइग्रम की बात करें इसका तो यह आपके पास एक विद्यूत दिवी ध्रुव कर .o से small r distance इनके mid pointo से small r distance और función 30 प्रक्रेख पर एक .p इस нажा इंट पर आपको विदुत टीविवव की गणना करनी है Wars में हमने विदुदिवी मिज्फlor traders की आक्षपर पर निरक्षपर तुर्दि वरता का मान find करते हैं तो जो point P होता है वो हम अक्ष पर लेते हैं यहां विदु दिविदु को मिलाने वाल रेखा पर और जब निरक्ष पर find करते हैं तो point हम विदु दिविदु की निरक्ष पर यहां लेते हैं जो इस विदु दिविदु की अक्ष के लंवत गुजरती है मद्य बिंद जब यहां आ जाएगा अक्ष पर तो थीटा की वैल्यों कितनी हो जाएगे जीरो और जब हम निरक्ष पर find करना होगा तो यह पॉइंट पी यहा जाएगा और यहां से इसकी वैल्यों कितनी होगी अक्ष से नाइन्टी तो थीटा कामान नाइन्टी हो जाएगा तो कुल मिला कि हम जंदल इसका फॉर्मुला ड्राइव करते हैं अक्ष और दिरक्ष पर फॉर्मुला आपके सलेवस में है नहीं लेकिन बाद में केस के अकॉर्डिंग इसको डिफाइन किया हुआ है तो विद्धु दि कारण जो हम इसकी दूरी है वो डिफाइन कर लेते हैं और माइनस क्यो आविश के कारण इसकी दूरी है वो डिफाइन कर लेते हैं तो मान लेते हैं माइनस क्यो आविश के कारण इसकी जो दूरी है वो आरवन है और प्लस क्यो आविश के कारण इसकी दूरी है वो कितनी है है R2 हम थियोरी लिखेंगे इसकी तो हम थियोरी क्या लिखेंगे माना एक विद्यूत द्वीद्रू जिसके आविशों के बीच की दूरी जिसके आविशों के बीच की दूरी टूरी है द्वीद्रू के मद्धे बिंदू जिसके मतलब यह दिस्टेंस मूल डी होजाएगी और यह दिस्टेंस पर कितनी हो जाएगी इसे हम पॉइंट माल नेते हैं A इसे हम पॉइंट माल लेते हैं B तो A से O की दूरी कितनी होगी D और B से O की दूरी कितनी होगी D क्योंकि midpoint है मद्य बिंदू O से small r दूरी where theta कौन पर एक बिंदू P स्थित है जहां परणाम्मी विद्युत विभो की गणना करनी है जहां परणाम्मी विदू दूरी कितनी है 2D दूरी विभो के मद्य बिंदू O से small r दूरी और theta कौन पर क्या एक point है P और वहां में परणाम्मी विद्युत विभो की का करनी है गणना आता है आता है अब देखिए माइनस Q आवेश के कारण P बिंदू पर विवव कितना होगा विवन बराबर विवव होता है के क्यू अपॉन मेर तो यह आएगा के क्यू अपॉन में डिस्टेंस कितनी है माइनस क्यू की पी थे आर वन तो यह आएगा और क्योंकि माइनस चार्ज है इसलिए आएगा माइनस क्योंकि विवव अदिश राशी है तो रनात्म विवव के ल ब्राबर आएगा V2, V2 ब्राबर आएगा KQ और प्लस क्यों चार की दूरी कितनी है P तक R2, तो KQ अपन में R2, ये टोटल खुल विवाव दोनों आगे, इसलिए P बिन्दू पर परिनाम्मी विवाव, V1 प्लस V2 आएगा, अब हम इसे एड़ करें, तो value पुट करें, V ब्राबर, V1 की value, माइनस KQ, माइनस KQ अपन में R, प्लस KQ अपन में R2, यहां से common आजाएगा, क्या KQ common आएगा, minus 1 अपन में R1, प्लस 1 अपन में R2, Lcm लेके हम इसे हैल करें, तो Lcm आएगा R1 R2, minus r2 तो यहां LC मा आएगा r1 अपन में r2 और इसको solve करने के बाद minus r2 और यहां आएगा plus r1 और इसको हम solve करें तो final जो value मिलेगी हमें यह मिलेगी v is equal to k q r1 minus r2 upon में r1 r2 यह आपके पास final value है equation number third यह देख लिजिए r1 plus का है r2 minus का है upon में r1 r2 है तो v is equal to k q upon में r1 minus r2 upon में r1 r2 अब हमें r1 r2 की value find करने हैं इसको solve करने के लिए बाद वा value find होगी हमें यहां से हम ध्यान से देखें इसे तो आपके सामने diagram है और diagram से हमें r1 r2 की value find करनी है diagram से r1 r2 की value कैसे find होगी हम check करते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं यहां परकार की नोक रखकर आर्टू त्रीजा का एक चाप खोल कर यहां काटते हैं r पर और मान लेते हैं वह यहां किस बिंदू पर काट रहा है यह point हम मान लेते हैं m r2 यहां बिंदू point p पर परकार की नोक रखकर r2 त्रीजागा चाप खोलते हैं और बिंदू p से एक चाप कार देते हैं r2 त्रीजागा इसका मलो p से m की दूरी कितनी होगी r2 और यहां point पर काटा और यहां मैंने एक सपर्शेगा खिर्ची बिंदू a से जो इसको मिला रही है तो यहां काटे के चाप पर पर परकार की नोक रखकर बिंदू a तक r2 त्रीजागा चाप खोल लेते हैं अब यह r1 त्रीजागा चाप यहां तक खोल लिया और यह distance बहुत बढ़ी है तो अब यहां से हम बिंदू p से r1 त्रीजागा चाप काटते हैं इस पर इस op रेखा पर लेकिन यह op रेखा पर ऊपर नहीं काटेगा क्यों क्योंकि r1 जो value है r से बढ़ी है तो यह कहीं यहां नीचे काटेगा इसे for example यह यहां काटेगा इसे हम इसे मिलाएं इसको dash dash करके तो यह आपको यहां काटेगा रियादी हम यहां से बिंदू A से यहां पे एक सपर्ष हेगा खीजदे तो यह एंगल जो है यह बनेगा आपका 90 यह वाला एंगल जो है यह 90 बनेगा यह वाला यह अंगल थीटा है तो यह अंगल भी कितना हो जाएगा थीटा हो जाएगा तो उम्मीद करते हूं आपको डाग्राम समझ आ चुका होगा डाग्राम के अंतर क्या है सबसे पहले हमने बिंदू पी पर प्रकार के नोग रखी आर्टू तुरी जगा चाप खोला और ओपी रिखा भी काटा जब यहां से हमने चाप काटा तो यह बिंदू एम पर काटा फ इसलिए रेखा ओपी को ओपर कहीं नहीं काटेगा यह नीची और काटेगा तो माल लेते हैं यहां काट रहे है यहां से अबने एकशपर शेका कि ची जो बिंदू यह पर मिल दी है क्योंकि इसपर शेका है तो यह एंगल कितना मुनेगा 90 यह यह एंगल ठीटा होने से यह से बहुत कितना होगा थेटा तो आपके पास यां दो त्रिपाज को दिर केरिवान हो रहा है एक तो त्रिपांच कॉण तिरकिव इन- औ यह रहा बी- atraff well your gmao और एक आपके पास तुरिव और है कि इसको मैं नाम झा तो एक अपे अन-उत मों remember in-n-फाल muffin तो 대boys 5 रहे और वैलिई भी आपको प्राप्त हो जाए तो देखिए यह आपके पास डाइग्राम है और यहाँ से आपको वैल्यू मिल जाएगी दोनों वैल्यू हम R1, R2 की फाइंड कर लेते हैं इस डाइग्राम को दियाँ से देखें इस डाइग्राम के अंदर क्या है दो त्रिबूज बन रहे हैं आपके पास कौन-कौन से त्रिबूज बन रहे हैं एक समकौन त्रिबूज बन रहे हैं और इस समकौन त्रिबूज एनो बन रहे हैं अब हम चित्र से देखें अब हम क्या देखें चित्र से तो देखो आप यहाँ लिखेंगे चित्र से जो यह ओपी रेखा है यह जो O P रेखा है, यह O P रेखा है, किस किस से मिलकर बनी है, यह बनी है O M प्लस M P, यह जो O P रेखा है, यह O M प्लस M P से मिलकर बनी है, क्योंकि M P का चाप कटा आपने यहाँ पर O P की value मुझे पता है कितनी है, R, O M की value नहीं पता और MP की value कितनी होगी P से M तक जो मैंने चाप गाटा है वो R2 तरी जग है इसका हम लोग ये value होगी R2 तो इसका मतलब यहां से R2 की value क्या आएगी R2 की value आएगी R minus OM R2 की value क्या आएगी R minus OM ये equation number 4 equation number क्या आएगी 4 अब हमें OM की value चाहिए अब हमें क्या चाहिए OM की value वो हम इस त्रिबू से find कर लेंगे इसी प्रकार इसी प्रकार अब ये दुबारा चितर देखें आप आपके सामने चितर है चितर से ये जो AP की value है ये जो आपके सामने AP की value है ये AP की value कितनी होगी वो हम लिखते हैं तो वो देखें कितनी होगी मैं आपके सामने यहां लिखता हूँ चितर से पहले मैंने OP की value find की OP क्या है OP है आपके सामने OM प्लस MP OP की value R है OM की value हमें find करनी है और MP की value हमरे पस R2 है क्योंकि मैंने यहां से यहां तक R2 का चाप किचा था R2 की value आगे मिरे पास R-OM R-OM अब मुझे OM की value चाहिए तो समकौन तिरबुझ BMO से समकौन तिरबुझ BMO से मैं OM की value find कर लेता हूँ OM को मैंने उपर रखा और मिरे पास value कौन से पता है मुझे OB गी θटा सामने मुझे यह लंब है 90 सामने मुझे यह करण है तो OM की होँआ अधार तो यह बना अधार बटे करण और अधार बटे करण क्या होता है cos theta यहाँ से OM की value आएगी OB cos theta OB क्या है OB यह distance है यह D है तो OM की value आगी D cos theta अब यह value यहाँ put करें तो यहाँ से R2 का मान क्या आएगा R2 का मान आएगा R minus D cos theta यहाँ के पास R2 की value find होगी equation number 4 अब मैं value find करनी है R1 की अब मैं value find करनी है R1 की तो R1 की value क्या होगी देखो चितर से again चितर से तो चितर से value देखिए AP या AP ना देखकर हम यह देखें NP क्या है NP पूरा तो NP किसके ब्राबर है NP ब्राबर है NO NP इस इक्वल टू NO PLUS OP अब O से N की distance नहीं पता लेकिन OP की distance पता है OP की distance कितनी थी R तो ON PLUS R और NP N से लेकर P की P से N तक कितना चाप काटा है हमने R1 का तो यह value होगी R1 अब R1 की value है हमारे पास NO PLUS R हमें NO की value चाहिए अब NO की value कैसे निकालेंगे समकौन तरभूज ANO से समकौन तरभूज ANO से ANO से तो ANO से value find करें तो क्या आएगा AN हमें value find करनी है NO की NO यानि ON यह की बात है NO या ON तो ON या NO अपोन में AO और यह अधार बटे करन बनेगा दुबारे से cos theta चोगि 90 सामने यह क्या होगा theta सामने यह हुआ sorry 90 सामने यह हुआ करन theta सामने यह हुआ तो यह क्या हुआ अधार तो ON अधार हुआ यह करन है तो यहां से ON की value क्या आएगी ON की value आएगी AO cos theta और AO की value कितनी है D तो यह value आगी D cos theta तो R1 की value आईए आपके पास यह value पूट करो R plus D cos theta R plus D cos theta तो यह आपके पास complete होगे दोनों value समीकरण नमबर 5 यह समीकरण 4 और 5 से जो value है यह समीकरण 4 और 5 से जो value है हम 3 में put करें तो आपके पास क्या मिलेगा देखिए समीकरण 4 और 5 से जो value हमने put करनी है यह 4 और 5 से जो value है यह कहां put करनी है 3 में put करें तो हम लिखेंगे by 3 4 4 & 5 क्या आएगा V ब्राबर की Q अपन में R1 की वेल्यू R plus D cos theta minus R2 की वेल्यू क्या है R minus D cos theta अपन में R plus D cos theta और R minus D cos theta इसे हम solve करें R plus D cos theta minus minus क्यों आपन में बनेगा A square minus B square का formula तो A square minus B square का formula यहां तक complete आईए देखिए यह minus sign खुला तो यह अंदर plus हो गया और अपन में A minus B plus into A plus B है तो A square minus B square है formula R से R क्या हो गया गया तो वेल्यू के पास जो बच्चेगी वो होगी D और D 2D cos theta into में बाहर क्या है KQ हम जानते है R very very greater than D है इसलिए D की उच गातों को नगने मानकर छोड़ दें तो यह value 0 हो जाएगी D square को 0 करें तो 0 हो जाएगा तो अपन में क्या बच्चेगा R स्क्चेर Q into 2D Q into 2D यह क्या हो जाएगा P तो क्या बच्चेगा आपके पास K P Q into 2D क्या हो गया P तो K P और साथ में है cos theta तो K P cos theta अपन में R स्केर यह आपके पास विदू दिवीद्रू के लिए विदू दिवीद्रू का बेंजक है K P cos theta अपन में R स्केर यदि आपको V अक्ष find करना है और V निरक्ष find करना है तो अक्ष क्या होगा जब यह point P यहाँ आजाएगा इस जगह जब point P यहाँ आजाएगा तो कोई भी cone नी बनेगा तो theta का मान कितना होजाएगा 0 theta का मान 0 cos 0 की value 1 तो यहाँ cos 0 का मान 1 पूट करें तो क्या आएगा K P अपन में R स्केर और निरक्ष पर find करना है तो निरक्ष क्या होता है दिविद्रूब की आख्ष के लंबत mid point चो रेखा हो जड़ती है वो जब इन दूपी यहाँ आजाएगा तो अंगल कितना है अपने आख्ष से 90 और cos 90 की value 0 तो यह cos 90 0 0 into this 0 तो 20 रक्ष कितना आजाएगा 0 तो यहाँ के पास विद्रूब के लिए विद्रूब का वेंजग complete हो चुका है जान्यवाद मिलते हैं नेक्ट वीडियो में करें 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 करें